हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं महाजनपद के बारे में। तो इसके पहले हम लोग जो प्रीवियस history का टॉपिक वो कवर कर चुके हैं, तो ये हमारा नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम लोग कह सकते हैं कि फिफ्थ वीडियो है। इसमें हम लोग बात करने जा रहे हैं महाजनपद के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि महाजनपद है क्या। महाजनपद बेसिकली एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब एक प्रशासनिक इकाई है। प्रशासनिक इकाई का मतलब हो गया कि ऐसा यूनिट जो कि प्रशासन को चलाने के लिए एक जो छोटा यूनिट होता है वो है। मतलब एक ऐसा यूनिट, एक, एक ऐसा इकाई है जहाँ से हम लोग प्रशासन को चलाते हैं। तो एडमिनिस्ट्रेटिव इकाई है एक महाजनपद, ये एंशिएंट history में इसको मेंशन किया गया है। हम लोग अब इसको समझते हैं कि ये कहाँ से और कैसे इसको शुरुआत हुआ। महाजनपद की बात करें तो बुद्धिस्ट लिटरेचर है जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय। तो अंगुत्तर निकाय में उसी में मेंशन किया गया है सोलह महान किंगडम के बारे में। उसमें से वही सोलह महान किंगडम को हम लोग कहते हैं महाजनपद। तो ये prelims में क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है कि महाजनपद का कंसेप्ट या महाजनपद पहली बार कहाँ पे मेंशन किया गया था, तो ये था अंगुत्तर निकाय में। और अंगुत्तर निकाय जो है ये बुद्धिस्ट लिटरेचर है। और major reason of the formation of janapada, तो उसका मेन वजह था कि जो छोटा छोटा प्रशासनिक इकाई बनाया गया तो उसका मेन वजह था एग्रीकल्चर, कृषि और वहाँ का मिलिट्री पर्पस। समय के साथ साथ उसमें बदलता गया और ये धीरे धीरे बड़ा होते गया और फिर एक दूसरे से अलग होते एक अलग इंडिपेंडेंट अपना किंगडम बना लिया है। फाइनली अगर सिक्स्थ सेंचुरी की बात करें तो छठी शताब्दी बीसी में केवल चार जो हमारा मेजर किंगडम था वो सर्वाइव कर पाए। चार में से कौन थे? वत्स, अवंती, मगध और कौशल। तो हम लोग समझ गए बेसिक महाजनपद है क्या। अब महाजनपद में टोटल सोलह महाजनपद का वर्णन मिलता है। उस सोलह महाजनपद और उससे संबंधित चीजों को देखते हैं। सबसे पहला महाजनपद की बात करते हैं अंग। अंग महाजनपद, उसका कैपिटल है चंपा। अभी का लोकेशन कहाँ है, ये प्रेजेंट लोकेशन भी ध्यान में रखिएगा, ये बहुत बार पूछा जाता है prelims में। अभी का लोकेशन है मुंगेर और सॉरी मुंगेर और भागलपुर। तो ये प्रेजेंट लोकेशन है। इस एरिया को चंपा कहा जाता था, अंग। यहाँ का वहाँ का भाषा भी जो है वो है अंगिका।
ठीक है, और इसका जो रेफरेंस जो है महाभारत और अथर्ववेद में भी इसको मिलता है। बिंबिसार जो है इसको टेकन ओवर किया था, इसको अंग को अपने कब्जा में लिया था। अब हम लोग बात करते हैं मगध। दूसरा हमारा जो महाजनपद हो गया वो हो गया मगध। मगध का कैपिटल राजगृह, जिसको गिरिव्रज भी कहा जाता है। इसका लोकेशन की बात करें तो ये गया और पटना के एरिया हो गया, ये सब मगध क्षेत्र में आ जाता है। मगध जो है वो सेमी ब्राह्मणिकल हैबिटेशन था, मतलब कंप्लीट ब्राह्मणिकल नहीं बल्कि अर्ध ब्राह्मणिकल था, और यहाँ पे और भी मतलब गैर ब्राह्मण भी लोग इसमें रहते थे। मगध और अंग जो है डिवाइड किया गया था चंपा नदी के द्वारा, और बाद में यहाँ पर जैनिज्म और बुद्धिज्म का इस एरिया में मगध क्षेत्र में इसका उत्पत्ति हुआ और प्रसार प्रचार हुआ। तीसरा जो महाजनपद वो है काशी। काशी का कैपिटल है बनारस, और अभी इसका मॉडर्न लोकेशन जो है वो है बनारस। और ये जो है नेम जो है वरुण और असी, ये दो नदी को मिलाने के बाद में इस जगह को नाम बनारसी रखा गया था, बनारस रखा गया था। और ये इसको मेंशन किया गया है मत्स्य पुराण में। मत्स्य पुराण में बनारस का मेंशन किया गया है, जिसमें बताया गया है कि दो नदी था, वरुण और असी, ये दोनों नदी को मिला के वाराणसी का निर्माण हुआ। और धृतराष्ट्र इस एरिया को माना जाता है कि काशी और अंग को एक समय में इस एरिया को रूल किया था, शासन किया था। चौथा महाजनपद है वो है वत्स। वत्स का कैपिटल है कौशाम्बी। अभी के समय का जो लोकेशन वो है इलाहाबाद, और इसको वंश भी बोला जाता है। और इस समय का उदयन जो है, उदयन इस समय बुद्धिस्ट रिलीजन के लिए एक क्षेत्र बनाए हुए था इलाहाबाद एरिया को। तो वत्स हो गया। अब उसके बाद में आ गया कौशल। कौशल का कैपिटल हो गया श्रावस्ती। अभी का लोकेशन जो है वो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश है और अयोध्या वाला एरिया है। तो ठीक है, ये कौशल के समय में, उस समय जो कौशल महाजनपद में अयोध्या एक बहुत इंपॉर्टेंट एक टाउन के रूप में जाना जाता था। ठीक है, कौशल इसमें ट्राइबल पॉपुलेशन भी जो है वहाँ पे माना जाता है कि शक्य और कपिलवस्तु था। Kosal also included the tribal republican territory of Shakya of Kapilvastu. अगला हम लोग बात करें सूरसेन। सूरसेन का कैपिटल था मथुरा। अभी के लोकेशन है वो है वेस्टर्न उत्तर प्रदेश। और ये कृष्ण के पूजा करने के लिए, कृष्ण के संबंधित जो है चीज़ों के लिए उस जगह में फेमस था। और उस समय का जो मोस्ट फेमस रूलर था वो था अवंतीपुत्र। हम लोग इसमें मुख्य रूप से जो ध्यान रखना है वो, वो यहाँ का सोलह जनपद और उसका कैपिटल। सातवां हम लोग महाजनपद की बात करें तो उसको वो है पंचाल। पंचाल का कैपिटल है अहिक्षेत्र या फिर उसको काम्पिल्य भी है। मॉडर्न लोकेशन जो है ये है पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एरिया है। और कन्नौज जो था उस समय का बहुत ही इम्पोर्टेंट शहर था कन्नौज। अब अगला है वो है कुरु।
ठीक है, कुरु इसका कैपिटल है, इसका राजधानी जो है इंद्र इंद्रप्रस्थ है। और अभी का लोकेशन जो है वो है थानेश्वर, मेरठ और कुछ हरियाणा का पार्ट, साउथ ईस्ट वाला हरियाणा। तो ये सब एरिया जो था वो कुरुक्षेत्र या कुरु के रूप में जाना जाता था, जिसका कैपिटल था, राजधानी था Indraprastha. The area around Kurukshetra was apparently the site of Kuru. तो जो कुरुक्षेत्र वाला एरिया था वही था, कुरु महाजनपद के अंदर आता था। अब अगला देखें, अगला महाजनपद वो है मत्स्य। इसका कैपिटल है विराटनगर और अभी के समय का जो एरिया है वो है जयपुर। तो जयपुर का एरिया जो है वो मत्स्य महाजनपद में काउंट किया जाता था। ठीक है, और अगला देखें, दसवां देखें, वो है चेदी। चेदी इसका कैपिटल है सुक्तिमती। अभी के समय का लोकेशन यमुना और नर्मदा बेल्ट का जो क्षेत्र है वो क्षेत्र इसको माना जाता है। इसको ऋग्वेद में भी मेंशन किया गया है और अभी के समय इसको बोला जाता है कि बुंदेलखंड का रीजन हो गया। अब आता है अगला अवंती। अवंती का कैपिटल है उज्जैनी या महिष्मती। ये है अवंती का कैपिटल, अवंती महाजनपद का। अभी के समय के लोकेशन की बात करें तो ये मालवा और मध्य प्रदेश का एरिया आ जाता है जो इस लोकेशन में है, अवंती के क्षेत्र में। तो अवंती जो है यहीं पर, यहाँ पर बुद्धिज्म काफ़ी राइज हुआ था और बहुत सारे जो महाजनपद थे वो बहुत सारे राजाओं के द्वारा वहाँ पे रूल किया गया। तो इसमें हमको ध्यान रखना है अवंती कैपिटल उज्जैन या महिष्मती, अभी के समय का लोकेशन वो है मालवा या मध्य प्रदेश एरिया। अब आता है गांधार। गांधार के कैपिटल था तक्षशिला। तक्षशिला का क्या है मॉडर्न लोकेशन वो है रावलपिंडी। रावलपिंडी कहाँ है? ये है पाकिस्तान में। गांधार जो है ये अथर्ववेद में इसको मेंशन किया गया है गांध-, गांधार महाजनपद के बारे में, और उस समय इंटरनेशनल कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ के रूप में जाना जाता था। कंबोज की बात करें तो कंबोज का कैपिटल था हाटक। अभी के समय इसका लोकेशन देखेंगे तो राजौरी और हाजरा वाला एरिया हो गया, एरिया जो कश्मीर वाला एरिया हो गया। अभी के समय इसका प्रेजेंट सिचुएशन की बात करें तो कश्मीर और हिंदू कुश का जो क्षेत्र है उस एरिया को कंबोज महाजनपद में बांटा गया था, जिसका कैपिटल था हाटक। अब हम लोग बात करते हैं अस्मक। चौदहवां हम लोग बात करते हैं अस्मक। अस्मक का कैपिटल है पोटली, जिसको पोटन भी कहा जाता है। अभी के समय का जो लोकेशन वो है बैंक ऑफ गोदावरी, गोदावरी नदी के किनारे में। ब्रह्मदत्त जो है उस समय का इस महाजनपद का महत्वपूर्ण शासक रूप में था ब्रह्मदत्त। हम लोग अगला बात करते हैं वज्जी। वज्जी का कैपिटल था वैशाली। अभी का लोकेशन अगर हम लोग कहें वैशाली जिला जो है नॉर्थ बिहार में आ जाता है वज्जी। उसके बाद में सोलहवां जो है मल्ल। मल्ल का इसका कैपिटल था कुशीनारा।
कुशीनारा कहाँ है? ये देवरिया उत्तर प्रदेश में है। देवरिया और उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में होता है, जो कि गोरखपुर रीजन में है। यहाँ पे बुद्धिज्म काफ़ी तेज़ी से पनपा था और कुशीनारा का हम लोग जानते हैं कि यहीं पे गौतम बुद्ध का मृत्यु भी हुआ था और मल्ल एक जो था एक रिपब्लिक के गणराज्य था। तो इस तरह से हम लोग देखें, इसमें टोटल सोलह महाजनपद की हम लोग बात की, सोलह महाजनपद। इसमें आपको मुख्य रूप से ध्यान में रखना है जनपद का नाम और उससे संबंधित जो है कैपिटल। और तीसरा जो इम्पोर्टेंट इसमें रखेंगे वो रखेंगे उस समय का, मतलब जो जनपद था अभी के समय प्रेजेंट स्टेटस क्या है, प्रेजेंट एरिया। तो क्वेश्चन prelims में इसी से रहता है, इसके अलावा इससे ज़्यादा नहीं रहता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। इसके अगला हम लोग वीडियो देखेंगे, वो देखेंगे जैनिज्म पे, जैनिज्म और बुद्धिज्म। तो पहले सबसे पहला हम लोग देखेंगे।